दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे YouTube channel education meet में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं एक साझेदार की मृत्यु या सेवानिवृत्ति के समय उसको देय राशि का निपटारा कैसे किया जाता है, इसके अलावा पूंजी का समायोजन कैसे किया जाता है और एक साझेदार की वर्ष की अवधि के दौरान ही मृत्यु होने पर किस प्रकार अकाउंटिंग ट्रीटमेंट किया जाता है। तो आइए दोस्तों ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं दोस्तों आज की हमारी वीडियो। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कि एक सेवानिवृत्त साझेदार को देय राशि का निपटारा कैसे किया जाता है। दोस्तों हमने सभी समायोजन कर लिए, जैसे न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशो निकाल लिया, gaining ratio, treatment of goodwill कर लिया, revaluation of assets and liabilities कर ली। ऐसे सभी समायोजन करने के बाद जो समस्या दोस्तों खड़ी होती है वो होती है दोस्तों कि जो भी साझेदार जा रहा है उसका जो हिसाब बनता है वो कैसे किया जाए। मतलब दोस्तों आउटराइट यानी एक साथ पेमेंट कर दिया जाए उसको, या फिर किस्तों में किया जाए, या फिर आधा किस्तों में आधा एक साथ कर दिया जाए, तो किस प्रकार से किया जाए दोस्तों ये प्रॉब्लम हमारे सामने खड़ी होती है। तो दोस्तों इसमें सबसे पहले हमें ये देखना होता है कि पार्टनर्स के बीच ऐसी स्थिति के लिए, मतलब साझेदार की मृत्यु या रिटायरमेंट के लिए क्या कोई कॉन्ट्रैक्ट प्लान हो रखा है पहले से। हाँ भाई, यदि कोई पार्टनर रिटायर होता है तो हम उसे ऐसा पेमेंट करेंगे, लेकिन यदि होता है तो उस प्रकार से कर दिया जाएगा, लेकिन यदि नहीं होता है तो उस कंडीशन में क्या किया जाएगा। उस कंडीशन में दोस्तों भारतीय साझेदारी अधिनियम 1932 की धारा 37 लागू होगी दोस्तों, जिसके अनुसार साझेदार के पास एक ऑप्शन यानी विकल्प होगा कि या तो वो जब तक उसका पेमेंट नहीं होता तब तक वो 6% उसका जो भी राशि है उस पर इंटरेस्ट ले ले, या फिर उस तिथि तक वो फर्म ने जो भी उसकी पूंजी से लाभ कमाया है वो ले ले। ये दोनों ऑप्शन होते हैं, या तो ब्याज ले ले या फिर प्रॉफिट में उसका हिस्सा ले ले। इसलिए दोस्तों नॉर्मली जो है एक साझेदार को तुरंत पेमेंट कर दिया जाता है, लेकिन दोस्तों ये जरूरी थोड़ी है फर्म इस कंडीशन में नहीं हो कि वो तुरंत पेमेंट कर सके, तो उस कंडीशन में क्या करें भाई। फर्म की फाइनेंशियल कंडीशन भी तो अच्छी होनी चाहिए, फर्म में पैसा भी तो होना चाहिए, पैसा होगा तो ही तो देगी एक साथ पेमेंट, नहीं होगा तो क्या करें। तो दोस्तों यदि फर्म में पैसा नहीं है तो जो भी उसका बकाया पेमेंट है वो अमाउंट दोस्तों उस पार्टनर के लोन अकाउंट में डाल दिया जाएगा, और जब फर्म में पैसा आ जाएगा और वह चुका देगी फर्म तो उस लोन अकाउंट को बंद कर देंगे हम। और इस एडजस्टमेंट में दोस्तों हमें कुछ एंट्रीज भी करनी होगी, वो दोस्तों देखते हैं। दोस्तों इसमें पहली कंडीशन हम देखते हैं कि यदि फर्म पूरा ही पेमेंट कैश कर दे, एक साथ कर दे, तो दोस्तों उसकी एंट्री जो होगी वो होगी, पाने वाला कौन है, पार्टनर है, तो retiring partners capital account debit to cash account, firm से कैश जा रहा है तो उसको हमने क्रेडिट कर दिया।
Retiring partners capital account debit to cash account. इसके अलावा दोस्तों दूसरी एंट्री, दूसरी कंडीशन जो है हमारी वो है कि जब फर्म बिल्कुल भी उसको कैश ना दे, पूरा ही एक साथ लोन के रूप में रखे, तो लोन के रूप में रखेगी तो एंट्री क्या होगी दोस्तों, retiring partners capital account debit to retiring partners loan account. मतलब जो जाने वाला साझेदार है उसके लोन अकाउंट में हमने वो पैसा ट्रांसफ़र कर दिया। हाँ भाई उसका एक लोन है और उस लोन को दोस्तों हम फर्म की बैलेंस शीट में शो करेंगे। भाई फर्म की दायित्व है ना, फर्म की रेस्पॉन्सिबिलिटी है उसको पैसा चुकाना, तो फर्म का दायित्व हुआ, इसलिए हम उसको बैलेंस शीट में शो करेंगे। इसके अलावा दोस्तों यदि बात की जाए तीसरी कंडीशन की, तो दोस्तों ऐसा हो सकता है कि थोड़ा तो फर्म कैश दे दे और बाकी लोन मान ले, लोन के रूप में रख ले, तो उसकी जो एंट्री होगी वो ऐसी होगी, retiring partners capital account debit to cash account to retiring partners loan account. जो तो कैश दिया है वो कैश के कॉलम में लिख देंगे और जो लोन के रूप में रखा है वो लोन के रूप में हम रख देंगे। दोस्तों इसमें लास्ट कंडीशन कुछ ऐसी हो सकती है जब लोन को ब्याज सहित यानी इंटरेस्ट के साथ किस्तों में चुकाया जाए। तो दोस्तों जब हम उस पर इंटरेस्ट लगाएंगे तो उसकी एंट्री होगी interest account debit to retiring partners loan account, और जब हम उस किस्त का भुगतान करेंगे तो उसकी एंट्री होगी retiring partners loan account debit to cash account. तो दोस्तों ये चार कंडीशन थी हमारे पास, कौन-कौन सी, जब पूरा कैश पेमेंट हो, जब बिल्कुल भी कैश पेमेंट ना हो और पूरा लोन के रूप में दे, जब थोड़ा कैश थोड़ा लोन, और जब लोन को ब्याज सहित दे। तो दोस्तों ये चार कंडीशन है और ये चार इनकी एंट्रियाँ हैं। तो दोस्तों ये था कि एक साझेदार को देय राशि का भुगतान कैसे किया जाए। दोस्तों इस टॉपिक का प्रैक्टिकल और बाकी के दो एडजस्टमेंट जो है, पूंजी का समायोजन और साझेदार की मृत्यु, इन सब का दोस्तों प्रैक्टिकल हम कल देखेंगे। तो दोस्तों जो हमारा अगला समायोजन है उसका नाम है पूंजी का समायोजन, एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल। दोस्तों पूंजी के समायोजन में ये देखा जाता है कि जो पुराने पार्टनर्स हैं उनकी जो कैपिटल है वो उनके नए रेशो में है या नहीं। यदि उनकी जो कैपिटल है वो नए रेशो के हिसाब से है तो सही है, कम है तो लाना पड़ेगा और ज़्यादा है तो ले जाएगा। जैसे दोस्तों दो पार्टनर्स की कैपिटल है तीस हज़ार और बीस हज़ार नए रेशो के अनुसार, जबकि सभी समायोजन करने के बाद एक पार्टनर की यानी पहले वाले पार्टनर की कैपिटल तो आती है पच्चीस हज़ार, जबकि दूसरे की आती है तीस हज़ार, जबकि होनी कितनी चाहिए, पहले की होनी चाहिए तीस हज़ार और दूसरे की होनी चाहिए बीस हज़ार। तो दोस्तों इस कंडीशन में जो पहला पार्टनर है वो पाँच हज़ार रुपये लाएगा, जबकि दूसरा पार्टनर है वो दस हज़ार रुपये ले जाएगा। तो दोस्तों जो लाने की एंट्री होती है वो होती है cash account debit to partners capital account, cash आ रहा है फर्म में और यदि ले जाएगा तो उसकी एंट्री होगी partners capital account debit to cash account. यही दोस्तों पूंजी का समायोजन होता है, जैसे हमने एक साझेदार के प्रवेश के समय पढ़ा था और प्रैक्टिकल भी देखा था, सेम वैसा ही है, और इसका प्रैक्टिकल भी दोस्तों हम कल करेंगे।
अब दोस्तों बात करते हैं साझेदार की मृत्यु। दोस्तों अधिकतर एक पार्टनर के रिटायरमेंट पर और डेथ पर एक ही अकाउंटिंग प्रोसेस होती है, ये आपको भी पता है, मैंने पहले भी बताया था आपको। ये आपको भी पता होगा कि एक व्यक्ति का रिटायरमेंट जो है एक फिक्स्ड डेट पर होता है और नॉर्मली वर्ष के अंत में ही होता है। लेकिन दोस्तों डेथ यानी मृत्यु का कोई भरोसा थोड़ी है, वो तो कभी भी हो सकती है। जो फाइनेंशियल ईयर है उसके स्टार्टिंग में हो जाए, वो शुरू होने के तीन महीने बाद हो जाए, छः महीने बाद, सात महीने बाद, आठ महीने बाद, कभी भी हो सकती है, उसका कोई भरोसा नहीं होता दोस्तों। लेकिन रिटायरमेंट तो एक फिक्स्ड डेट पर और वर्ष के अंत में ही होता है। तो दोस्तों जब वर्ष के दौरान ही किसी पार्टनर की मृत्यु हो जाती है तो ऐसी कंडीशन में दोस्तों हमें क्या-क्या देखना पड़ेगा, क्या देखना पड़ेगा, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल वगैरह और तब तक के प्रॉफिट वगैरह हमें देखने पड़ेंगे। लेकिन दोस्तों मेन प्रॉब्लम कहाँ आएगी, मेन प्रॉब्लम आएगी प्रॉफिट निकालने में कि हम तीन महीने का प्रॉफिट कैसे निकालें, छः महीने का प्रॉफिट कैसे निकालें, वहाँ दोस्तों मेन प्रॉब्लम आती है। तो इस कंडीशन में दोस्तों प्रॉफिट जो है कई बार कुछ वर्षों के एवरेज यानी औसत के आधार पर निकाल लिया जाता है, जबकि कई बार पिछले कुछ वर्षों की सेल्स के आधार पर निकाल दिया जाता है और कई बार दोस्तों पिछले वर्ष के प्रॉफिट के आधार पर ही निकाल दिया जाता है। फिर दोस्तों उसका जो भी पार्ट बनता है वो हमें profit and loss suspense account से एडजस्ट करना होता है। दोस्तों मान लीजिए एक फाइनेंशियल ईयर शुरू होने के तीन महीने बाद एक पार्टनर की मृत्यु होती है और दोस्तों उस पार्टनर का तीन महीने के लाभ में भाग बनता है दस हज़ार रुपये। तो दोस्तों वो दस हज़ार रुपये कैसे एडजस्ट किए जाएंगे, उसकी एंट्री दोस्तों ऐसी होगी,
Profit and loss suspense account debit to deceased partner capital account.
मतलब जिसकी मृत्यु हुई है उस अकाउंट को क्रेडिट किया जाएगा दस हज़ार से। दोस्तों profit and loss suspense account को हम बोलते हैं हिंदी में उचंती खाता, जो ऐसे केसेस में बनाया जाता है। तो दोस्तों ये आज के तीनों टॉपिक भी हमारे पूरे हुए। इसी के साथ दोस्तों हमारा जो चैप्टर है एक साझेदार की मृत्यु या समायोजन, इसके प्रैक्टिकल दोस्तों हम कल से देखेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। वीडियो यदि दोस्तों पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें। धन्यवाद।